आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi, here our question is what is the meaning of individual differences, यानी कि व्यक्तिगत भिन्नता या व्यक्तिगत अंतर क्या होता है। तो हम जानते ही हैं कि कोई भी दो इंडिविजुअल कभी भी आपस में सेम नहीं होते, हर दो इंडिविजुअल अलग-अलग होते हैं। चाहे फिर हम उनके फिजिकल स्ट्रक्चर की बात कर लें, हम उनकी पर्सनालिटी की बात कर लें, हम उनके मेंटल एबिलिटी की बात कर लें, हम उनके इमोशनल स्टेटस की बात कर लें, हम उनके ग्रोथ, डेवलपमेंट, किसी भी चीज़ की बात कर लें, कोई भी दो इंडिविजुअल सेम नहीं होते। तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। ए ऑप्शन में हमें बोला गया है differences in the physique, mental similar in respect of physique, mental ability and emotional status. B option में बोला है any two individual are not equal and similar in respect of physique, mental ability and emotional status. C में बोला गया है any two individuals are equal, तो ये तो होते ही नहीं है, ये तो यहीं पे कैंसिल हो गया, आर इक्वल। बात रही ए और बी के बीच में हम कौन सा चूज करेंगे, तो यहाँ पे तो ए ऑप्शन में तो उन्होंने नॉर्मली बोल दिया कि difference in, uh, mental, physical ability, emotional status, लेकिन किसके बीच में? भाई इंडिविजुअल डिफरेंस का मतलब होता है कोई दो व्यक्तियों के बीच में अंतर। तो यहाँ पे कोई दो व्यक्ति प्लेस करना वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट। तो यहाँ पर बोला गया है एनी टू इंडिविजुअल, इस वजह से ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाता है कि कोई भी दो इंडिविजुअल आपस में सिमिलर नहीं हो सकते, चाहे हम उसकी फिजिक की बात कर लें, चाहे मेंटल एबिलिटी की बात कर लें या इमोशनल स्टेटस की बात कर लें। तो यहाँ पर हमारा जो बी ऑप्शन है वो एकदम करेक्ट हो जाता है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।